Hello friends, welcome to our new video of Bharat Petroleum Corporation. Friends, petroleum corporations की जितनी भी कंपनियां हैं लाइक IOC, BPCL and HPCL बहुत ज़्यादा फोकस में है मार्केट में। स्पेशली अगर हम IOC और BPCL की बात करेंगे तो काफ़ी अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिली है। इस वीडियो में एक बहुत बड़ा अपडेट हम कवर करने वाले हैं फ्रेंड्स BPCL के बारे में और IOC के बारे में भी। तो वीडियो को आखिरी तक देखना, आपको काफ़ी अच्छी मुनाफे देखने का मौका यहाँ पे मिलेगा फ्रेंड्स, और एक अच्छा खासा डिविडेंड भी आप यहाँ पे जो है कमा सकते हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम बात करेंगे BPCL की, तो BPCL की जर्नी आप देख सकते हो ऑलमोस्ट 357 से शेयर ने जो है 442 का हाई बनाया, यानी ऑलमोस्ट क्लोज टू अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो 100 रुपीज़ पर शेयर के आसपास का जो है इन्होंने उछाल दिखाया है। फ्रेंड्स, और भी ज़्यादा बड़े टारगेट जो है मार्केट में BPCL के बताए जा रहे हैं, जहाँ पे पाँच सौ रुपीज़ की प्राइस काफ़ी इजीली क्रॉस करते हुए 555 के आसपास ये शेयर ट्रेड कर सकता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हम इसकी ऑल टाइम हाई की अगर हम बात करेंगे तो 551 रुपीज़ इसका ऑल टाइम हाई है, जो काफ़ी इजीली हमें जो है आने वाले कुछ समय में क्रॉस करता हुआ दिख सकता है। जिस तरीके का परफॉर्मेंस जो है पेट्रोलियम कंपनीज ने दिखाया, पर्टिकुलरली IOC, BPCL, तो काफ़ी अच्छे जो है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स बढ़ रही है। FIIs, DIIs और म्यूचुअल फंड्स भी काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहे हैं। फ्रेंड्स, BPCL के बारे में एक बहुत बड़ा अपडेट रिसेंटली आया है और वो अपडेट क्या है मैं आप लोगों को यहाँ पे बताता हूँ। यहाँ पे आप देखिए फ्रेंड्स, रिसेंटली IOC ने फाइव रुपीज़ पर शेयर का डिविडेंड दिया था कि जो काफ़ी अट्रैक्टिव था, because eighty rupees के आसपास जो है शेयर ट्रेड कर रहा था और अभी वो 111 के आसपास ट्रेड कर रहा है। फ्रेंड्स, IOC के टारगेट भी 155 को काफ़ी कम दिनों में टच कर सकते हैं, ऐसा एनालिस्ट का कहना है। काफ़ी अपडेट्स में जो है 130 और 133 रुपीज़ तक के टारगेट जो है बड़ी-बड़ी इन्वेस्टमेंट फर्म्स अभी कर रही है, because बहुत तगड़े प्रॉफिट जो है ऑयल कंपनीज को जो है हम अभी होते हुए दिखे हैं और जिस तरीके का डिविडेंड ये प्रोवाइड करते हैं वो बैंक एफडी से काफ़ी ज़्यादा होता है और उसका बेस्ट एग्जांपल यहाँ पे BPCL में आप देख सकते हो। पिछले कुछ दिनों में IOCL में भी हमने देखा। देखिए, BPCL raise 2% on interim dividend declaration of 210%। Friends, 210% का जो है यहाँ पे डिविडेंड BPCL provide कर रहा है। It means face value अगर हम देखेंगे BPCL की तो वो है टेन रुपीज़ पर शेयर और BPCL देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे 21 रुपीज़ पर शेयर का डिविडेंड जो है उनके इन्वेस्टर्स को दे रहा है। फ्रेंड्स, इसके पहले फोर रुपीज़ पर शेयर डिविडेंड दिया था BPCL ने इसी साल में। अगर हम उसको भी यहाँ पे ऐड करेंगे तो पच्चीस रुपये पर डिविडेंड जो है फ्रेंड्स यहाँ पे BPCL provide कर रही है। It means अगर किसी ने इस शेयर को ढाई सौ रुपये के प्राइस से भी रिसेंटली जो हमें लो देखने को मिला था कुछ सालों पहले, उस पर भी खरीदा होगा तो उन लोगों का अगर हम अप्रोक्सीमेटली टेंटेटिव कैलकुलेशन करेंगे, अगर वो दस साल बने रहते इस शेयर में तो जितना भी उनका इन्वेस्टमेंट है वो उनको डिविडेंड के रूप में मिल जाएगा फ्रेंड्स। यानी जो इन्वेस्टमेंट है वो हमेशा प्लस में रहेगा और 10 साल में कंपनी का जो शेयर प्राइस रहेगा वो जितने ऊपर जाएगा उतने बड़ा बड़े फिर जो है मुनाफे भी देखने को मिलेंगे। लेकिन ये हमेशा इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स की चॉइस पे होता है फ्रेंड्स कि वो इन्वेस्टेड रहना चाहते हैं या डिविडेंड लेके जो प्रॉफिट उनको दिखता है वो बुक करके निकलना चाहते हैं। यहाँ पे बस मैं मेरा सजेशन और यहाँ पे कुछ प्लान जो अच्छे हो सकते हैं बीपीसीएल को लेके उसके बारे में यहाँ पे बता रहा हूँ। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखिए, जैसे मैंने बोला थोड़ी देर पहले, यहाँ पे एचएसबीसी ने जो है बीपीसीएल का टारगेट देखिए 555 कर दिया, जो कि अर्लियर 340 था, जो कि इजीली क्रॉस हो गया है। और एचएसबीसी ने ही आईओसीएल का भी टारगेट जो है फ्रेंड्स यहाँ पे जो 108 रखा था उसको 130 कर दिया है बढ़ाते हुए। तो इजीली ऐसा लगता है कि बीपीसीएल 555 के आसपास जा सकता है और उसको क्रॉस भी कर सकता है और आईओसीएल भी जा सकता है। फ्रेंड्स आईओसीएल की भी अगर हम बात करेंगे तो ऑलमोस्ट आईओसीएल ने साढ़े नौ परसेंट का जो है डिविडेंड दिया है। अ, अगर हम बैंक एफडी को जो है इस साल में कंपेयर करेंगे तो उससे ऑलमोस्ट ढाई गुना ज़्यादा या 2.8% ज़्यादा, सॉरी मैं बोलना चाह रहा था, तो उतना डिविडेंड जो है बैंक एफडी से ज़्यादा दिया है, जो कि 2.85% होता है टू बी वेरी प्रिसाइज। तो फ्रेंड्स इतने बड़े रिटर्न अगर आपको यहाँ पे मिल रहे हैं तो I think FD से तो ऐसे क्वालिटी स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करना मुझे पर्सनली बेटर लगता है। फ्रेंड्स इस शेयर के बाद आईओसीएल के बारे में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैंने शेयर करे हैं। अगर आप उस वीडियो को देख लोगे आईओसीएल को तो मैं ज़रूर आप लोगों को बोल सकता हूँ फ्रेंड्स यहाँ पे इस वीडियो में कि आपको एक अच्छा खासा मुनाफा कमाने का वहाँ पे मौका बन सकता है, because share price अभी भी जो है मुझे लो लगती है आईओसीएल की। और जिस तरीके के अपडेट्स उन्होंने दिए हैं, बड़ी-बड़ी इन्वेस्टमेंट्स और जो बिजनेस प्लान्स उन्होंने फ्यूचर में लाने की जो बातें करी है वो मैंने उन वीडियोज़ में कवर करी है, जो आपको काफ़ी अच्छा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकती है और आपको डिसीजन मेकिंग में हेल्प कर सकती है। तो please hit the like button और इस वीडियो के बाद वो वीडियो ज़रूर देखना, और चैनल पे पहली बार आए हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you.